कि ओके गूर्णिए फ्रेंट्स चलिए आज भू डिस्कस करेंगे क्लास 7 सब्जेक साइस सेशन हमारा 53 होगा चैप्टर हमारा 10 है ठीक है चैप्टर जो है आपका उके ठेंड होगे 10 होगे चैप्टर 10 है रेस्पिरेशन औरघनिम है 나 हम लोगोंने बहुत सारा डिस्कस किया कि रेस्पिरेशन क्या होता है कैसे रेस्पिरेशन प्रफार्म करते हैं अब यहाँ पर येख पात डिस्कस करते हैं कि हाउटो होमेड है360 2 ग्रेट कैसे सांस लेते हैं ठीक है आत्मिया के सांस लेते कैसे उसमें एक अक्टिविटी भी आपको करना है और आपको बताना है मुझे यह दिखाना है ने होमबर्ग आज का होगा कि आप यह वीडियो बना करके हमको भेजेंगे कैसे सांस लेते हैं इसको हम लोग समझते हैं जैसे मामने यह दिखा बना कि मैंने सभी सब्सद्री यहेस बना किたい ऑफ ड्राइग्राम से बनाते हैं इंक है उब high नायाव बनाया घ्क है कि मुणूत Q2 ने के चीजिए आप देख रहे हैं ये कवर होता ह mi आपने डियाग्राम ने भी बनाया में कि तब कावर होता है 6 कि यहाँ पर इक और पीछले देखा था जिसको हम लोग कहते हैं कि दाइफ्रांग यह यह कवर होता है नीचे डाइफ्रांग होगा यह था है फुर्मॉनिरी कवर्ड इसको प्रूगल कवर्ल था है इसको तो यह डाइफ्रांग इससे कवर होते हैं अब हम लोग सास अकेव बिस वे रहे हैं वे बेन से कंट्रोल होता है कोई अदमी अगर सासले अधंस में प्र प्रकर कर रहा है यह डाइफराम नीचे क्यों या दाइफराम नीचे क्यों आता है, बक्र प्रОम नीचे क्यों आता है you जैसे ही नीचे क्यों राएगा तो यह जो चीजे है यह खेलेंगा जया मगा expanding करेंगा तो air क्या करेंगा? do you care? करेगा कहीं भी अगर खाली जगा होगा तो वहां पर इंट्री करेगा कि इन चीजों को समझने के लिए आपको मैं एक्टिविटी बताता है आप लुग घर प्रके खेलेंगे वैसे हम तो यहां रहते हैं तो आपको मैं खुट करके भी दिखाता था थीक है बहुत सारे इस्म किसी भी बोतल से बना सकते हैं माजा का बोतल लेजिए प्राइट का बोतल ले लिजिए जो 600 ml का आता है जो इस बोतल में क्या करना है इसके उपर थक्कन लगे होंगे ठीक है? खेंट भे ढगन लगे होंगे जिस्तक्तन क्या करना हनाँ है? साबधानी से घर पे बड़े लोगों के ह lime से खोई लोहा गर्म करनाय क्या प्रिय के निया कहल लोहा kशा काल करनाऊ है यहाँ पर कमें an de a भोल करेंगे, बोल करने के बाद आपको एक पेन आता है लिंक–ीजण, थेखा is पेन को- आप उपर बादा आगे से भी, पिछे से भी खुल सकता है या आप उप्सको आप पूहराइऑ, या नहीं भी प methyl काटेंगे फिर दी आप धित varb लेकिन पेन हम सेट का कैसे करेंगे पता है पेन सेट करेंगे हम बॉटल में धक्कन में सेट करेंगे ना कि हम बॉटल में सेट करेंगे ठीक है उसको धक्कन में सेट करेंगे और सेट करने से पहले इसमें जो इस्ट्रॉ होता है इस्ट्रॉ होता है इस्ट्रॉ होता है आप लो लेकिन उसने से पहले आप क्या किरेंगे क्यों बढ़ नवाला वाला टेलून होता है ठोटाए वह रटे वाला बैलून आप दो पार्ट में यह दो बैलून आप बांग दो बैलून आप बांग नएक Apa तह अब बोटल के अंदर यहverts लेकिन बोटल के अंदर सेट करने से पहले क्या करना है कि इस जगा पे एक डो और करना है उसी घरण रोड से कडिये ज्काशी से कर रुप वाफ उपर आपको क्या करना है वह जो एक फल बनाते हैонец Beach यह वह बैरून चरहा देना बैलून चाहा देना है ठीक है आपके बुक्स में पेज नंबर 156 में इसका अक्टिविटी भी दिया हुआ है अब आप क्या करिएगा कि जब इस बैलून को फकड़के आप नीचे प्लूर खीचिया देखिए गौर से मोडल है यह क्या पता है मोडल और मागनीजम ना मोडल और मैकनीजम आपसे कोशन पूछा आजा सकता है अब यह जब इसको आप तो अब प्रेदिम देखिए यह हमारा क्या है तो यह रखा उपर से ओपर यह यह जो डाईफ रहे हो Dyson या निचे वाला अटाइफ रह disp भी ऑज़ छो यह दोनों डेत हैικά यह सब हो यह आइस थोटा वाला वहान से ऊगे कर दो ही कि यह द्रौकर करें आप कुछ अमारा पॉर्टर अब इसमें आपको बना के क्या देखना है यह जो आपका बॉडल आपको दिख रहा है यह जो सम्धाने की बात है वो यह है कि जब आप बैलून को छोड़ देंगे पूसब कर देंगे उपर की ओर जब छोड़ देंगे तो यहां पर प्रेसर कम हो जाएगा और बैलून सिकूर जाएगा लेकिन जब आप उसी बैलून को जो डाइफ्राम जिसको हम लोग कर रहे हैं वही बैलून अगर उसको नीचे की ओर खीचेंगे तो वह बैलून आपको इस तहीं से एक्सपेंड करता हुआ जिक्ता हूँ है यहां ओल है यहां इस बैलून को अगर हम नीचे की ओर खीच रहे हैं तो यह बैलून इसे डाइफ्राम हमारे डाइफ्राम यहां इससे नीचे डाइस्टिफ सिस्टम होता है आपने पढ़ा है लिटिसन चप्रवी डाइफरां को जब नीचे जाता है तरफ जाएगा तो यह लग्स एक्सपैंड करेगा तो इसमें एर आएगा और एर आएगा तो यहां जो यह मोडल जो आप देखें इसको आप बना क पहाएखर आपको क्यारी क्यारीक्कार्मेंट हो गे देखिये स्ट्रॉज चाहिएक आपको कितना एसस्ट्रॉज चाहिए दू पह Did You May चाहिए उसकी लीट चाहिए सी ऐस रहे वहीं और इस्टेर्स जो खडाब हो गया उसको ले लिजेगा है娃 न सा ताइड का क्या इस्ट सब्सक्राइब लिए या आपको फेवी कॉल भी होगा तो फेवी कॉल यहां अगर मारें गया तो वह ब्लॉक हो जाएगा मतलब वहां से एर नहीं जाना चाहिए एकदम साथधानी से इसको बनाया जा सकता है तो इस तरीके से आप जो मेकनिजम आप मोडल अप ब्रेदिं बना सकते हैं यह आपका यह बन गया ठीक है तो यह तो यह आपका समझने में में बिल्यक्रल आसानी होगा हुरा कि यह आखिव सांस चलता कैसे है जब भी डाइफ्टराम नीचे आता है तो यह लंस एक्सिए और जबन स्वर्द करतें तो यह यह से jsा और जाना। और एक होता है सांस का खोड़ना यहन effet इस सांस का अदर आना। इना सुब düşंड हैं जब हम सांस लेते हैं तो उसमें जो ऑकशीज़न होता है अस constitutional क्यों होता है वो होता है 21% कितना होता है 21% अग जब हम छोड़ते हैं तो उसमें जो oxygen होता है oxygen होता है वो होता है 16.4% 16.4% यहां पर oxygen absorbed हुआ वो हमारे body में चले गए और उसके बदले में कोई दूसरा चीज हमारे आया जब सांस लेते हैं तो उसमें carbon dioxide जो होता है carbon dioxide जो होते हैं वो होता है 0.04% या 3% ऐसे होता है आपके box में 0.4% दिखा है तो 4% लेके चलिए और जब वो वापस आता है तो यह जो carbon dioxide यहां पर मुड़ा दिख देते हैं यह होता है करी 4.4% पर से थिक है यहां तक कोई दिकत नहीं और वाटर वाइपर अगर अब देखते हैं तो यहां पर वाटर वाइपर ठीक है वाटर वैपर लिटील अमगको होता है लिटील अमगको कम होता है oluyor और कम होता है लेकिन जब वही हमारा अग्जेन होता Commonwealth यहां पर वाटर वाइपर यहां पर holds it तो आपको पता चलता है कि उसमें वाटर भैपर भी रिलीज हो रहे हैं तो यहां तक आपने मैकेनिजम समझा मोडल समझा और मोडल के बाद आपने कैसे कैसे सास हम लोग लेते हैं उसको हम लोगों ने देखा प्रोपर हाँ ब्रेदिंग रेट क्यों है आपको समझना रेट आफ ब्रेदिंग देखेंगे तो यह जो होते हैं एक नॉर्मल एडल्ट ने जो रेस्ट के स्टेज में है वो सिस्टीन से लेकरके एटीन टाइम्स पर मिनट पर मिनट का होता है ठीक है उसके बाद एक पल्स रेट होता है जो आपको यहां इसके साथ जाना है पल्स इस तरीके से जब इस इनहेल करते हैं तो हमारा जो यह थोरासिक काविटी है यह जो कहां है वेल इस लंसी सिक्विटेट प्र मिन जो इस तरीके से लंस में जो भी एक विशेश प्रोसेस है जो आज के वीडियो में प्रोपर हम लोगों ने देखा इस टोपिक को आप और अच्छे नहीं से देखियेगा अच्छा रेस्पीरेशन के लिए जो एक इक्वेशन होता है यह भी बहुत इसको भीश्य ह आपको याद करना है इसको मैंने याद मोडल बना के भेजेंगे आज का होंबर का आपका सिर्क मोडल बनाना है तो मैचेनिजम इस पर देगे डिए इस पर फोटोसिंटेसिस में आपने पढ़ा होगा कभी C6, H12, O6 plus, ठीक है, C6, H12, प्रोटोसिंथेसिस में CO2, CO2 plus H2O, इंवारोमेंट से, यहां मौजूर होते हैं Sunlight, ठीक है, इसके पास Chlorophyll खुद का होता है, Chlorophyll खुद का होता है, और यह बनता क्या है, C6, H12, O6 plus O2, बैलेंस कर देंगे, यहां 6 लगा देंगे, यहां 6 लगा देंगे, यहां 6 लगा देंगे, यहां 6 लगा देंगे, बनेगा क्या, बनेगा, C02 plus X2O, इसको भी बैलेंस कर देंगे, यहां 6 लगा देंगे, दीजिएगा, O2 होगा यहां पे, यहां पे 6 लगा, यहां पे engines होते हैं, वहां पे खुद का प्लोड़ खुद का है, उसके just opposite है, इधर वाले को हम लोग बोलते है, reactant, क्या बोलते है, reactant, और इधर वाले को बोलते हैं, पुरोटा, ठीक है, इधर वाले को हम लोग बोलते हैं, तो आज के वीडियो में प्रोपर इन सब चीजों को देखिए, next वीडियो में हम देखेंगे, कि आपको, रियल में carbon dioxide, जो हम लोग सांस छोड़ते हैं, उसमें carbon dioxide ही रिलीज होते है या कोई और चीजे रिलीज होते हैं, ठीक है, कोई और चीजे रिलीज होते हैं, उसको हम लोग next वीडियो में प्रोपर देखेंगे,